Hello friends, welcome to Citrus Aroma आज की वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम लोग इसमें दो पीड़ा बनाएंगे एक पैन में बनाएंगे और एक आवन में बनाएंगे और साथ ही साथ उसको देखेंगे कि दोनों का रेजल्ट कैसा निकला है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप इस वीडियो को एंड तक देखिए वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हाँ मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें तो चलिए दो डिफरेंट पीजा की रेशिपी स्टार्ट करते है चलिए पह अभी यहाँ पर मेरे पास इस्ट है यह इस्ट हम लोग लगबख वन टेबल स्पून एड़ करेंगे आड़ करके पानी के साथ मिक्स करके इसको ठकके 10-15 मिनट के लिए हम लोग छोड़ देंगे 10 मिनट हो चुके है चलिए इस्ट को चेक कर लेते हैं यह इस्ट हमारा एक् आइल भी आड़ करेंगे कोई भी कुकिंग ओयल आड़ केजिए ओयल आड़ करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए अभी हम इसमें दो कप और परपस फ्लायर यानि कि मैदा आड़ करके एक सॉफ्ट डो बनाएंगे आपके मैदे के इपर डिपेंड करके इसमे दो को ढखके एक से दो घंटे के लिए छोड़ते हैं कि दो घंटे के बाद हमारा मैदा राइस हो चुका है देखिए इसमें पंच मारती ही सारा हवा निकल जाएगा अभी इसको एक वर्क सरफेस में लेके थोड़ा सा ड्राई मैदा इसमें स्प्रिंकल करके इसको अच्छ में डिवाइट कर लेंगे यहां से तीन पीज़ा बन जाएगा मैं दो ही बना रहा हूं बाकि आप कुछ भी बना सकते हैं उससे बाद में यूज कर सकते हैं तो पहला हमारा बेस जो है बनके तयार है अल्मोस्ट देखिए इस तरह से पतला आपको एक बेस बनाना है इसमें आ पामड़र पेपर लगने से डारिक्ट इसमें हीत नहीं लगेगी कढ़ाई से इसलिए मैंने यूस किया है आप पैन भी यूस कर सकते है और आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते है यह टोटली ऑप्शनल है मैंने इथ लिए दिया है कि यह कढ़ाई में चिपकेगा नहीं अभी इसके ऊपर आप चीज अच्छे से कवर कर दे और वेजटेबल स्टाल दीजी अपने पसंद का यहां पर मैंने श्रिम्ला मिर्च और अनियन यूज किया है उपर से आप औरिगेनों और चिली फ्लेक्स कर दे इसमें कोई क्वांटीटी नहीं है आप पुछ इतना और हमारा ब्रेट भी अच्छे से पक जाए तब तक हमारा दूसरा भी बेस बनके तयार है देखिए हम लोग इसको अवन बनाएंगे तो मैंने इसको ट्रे में प्लेस कर लिया है तो यहां पर हम लोग सेम प्रसीजियर से होल्द बना लेंगे पीज़ा सॉस अपलाई कर ले कर दिया है बैट इस सेम प्रसीजियर है आपको अच्छे से इसको कवर करना है एक लेयर चीज का अब इसके उपर आप टॉपिंग्स डालिया आप कोई भी अपने पसंद का डालना चाहते है आप डाल सकते है मैं यहाँ पर इसको ऑथन्टी इतालिया बनाऊंगा तो मैंने कुछ टमाटर स्लाइस करके डाल दिया है यहाँ पर मेरे पास मौजरेला चीज है इसको मैंने काटके एक्स्ट्रा डाल दिया है तो यह डबल चीजी बनेगा इसको हर तरफ स्प्रेट कर दे अभी मैं यहाँ पर कुछ बेजल्स के पत्ते आट करूंगा बेजल लीब्स जिससे यह ऑथन्टिक इस पर इटालियन फ्लेवर आएगा तो मेरा यह पेज़ा असेंबल हो चुका है तो चलिए इसका ओवन में डाल देते हैं 350 डिग्री फेरेनहाइट यानि की 180 डिग्री सेंटीग्रेट और यह जाएगा 15-20 मिनट जब तक यह चीज उपर से एकदम उचलने लग जाए तब तक आप इसको कुक कर लें अभी हमारा कढ़ाई वाला तो बन चुका है देखिए चीज मेल्ट हो गया है ब्रेड अच्छे से पक चुका है और यह हमारा आवन वाला भी बाहर निकल चुका है ओके चलिए अभी दोनों पिजा चेक करते हैं इसको खा के भी देखेंगे और इसका टेक्श्टर भी चेक करेंगे तो यह थोड़ा बहुत थंड़ा हो चुका है मैंने इसको काट लिए है देखिए यह परफेक्ट बना है दोनों ही पैन में भी परफेक्ली पिजा बनता है और आवन वाला तो बनाई है तो ये दोनों ही बहुत सॉफ्ट बने हैं बट कड़ाई वाला पहले बना था तो ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है तो इसको अगर आप फिर से माइक्रोड में री हीट करेंगे दस से पंदा सेकेंड के लिए री हीट करें और हाँ मैं आपको एक टिप बता रहा हूँ आप इसको री हीट करते वाक्त इसमें थोड़ा सा एक टी स्पून उसमें पानी डालके री हीट करें तो देखिए ये एकदम चीवी नहीं बनेगा और इसको री हीट करने के बाद मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत फूलिए मैं अगली बार हाजी रोजओंगा फिर एक नहीं रेसिपी के साथ तिल देन टेक कियर एंड बाई